तेजस्वी यादों ने वाकई में साबित कर दिया कि अगर ठाल लिया जाए तो कुछ भी हो सकता है आप सबसे पहले अपने स्ट्रीन पर शेखपूरा के सदर अस्पताल की एक तस्बीर देखिए तस्बीर देकर आपको लगेगा कि किसी प्राइबेट अस्पताल का ये हर जो डिस्प्ले लगा है उस पर दिखेगा अंदर कितनी दवाएं अस्पताल में मौझूद है वो डिस्प्ले पर दिख रहा है और सारी चगा-चख बेवस्था उस अस्पताल में हो चुकी है मिसंद साथ मतलब कि साथ दिनों का जो लख्चर त्यस्वी यादों रखा गया था कि जो भी जिला अस्पताल होगा उसको एक दम चकाचक कर दिया जाएगा और शेकपूरा के जिला मुख्याले का जो सदर अस्पताल है उसकी तस्बीर को आप देखिए जो इस बात को दर्शाता है कि वाकई में तेजस्वी यादों ने साथ दिनों में सरकारी एस्पताल का जाया कल्प कर दिया और साथ दिनों के बाद वही एस्पताल प्राइबेट एस्पताल से भी बहतर दिखने लगा सुबेदाय ऐसी कि उसे जान कर आप मानने को तयार ही नहीं होंगे कि वो कोई सरकारी एस्पताल भी हो सकता है। उसके जरी ये दिखाया जा रहा है। इधर LED डिस्प्ले लगा है। अब डिस्प्ले पर क्या करहेगा वो ध्यान से सुन लिजेगा। क्योंकि डिस्प्ले पर जो जानकारी रहेगी उसके बाद से कोई सरकारी एस्पताल का डॉक्टर फर्जी वारा नहीं कर पाएगा। आपको दवा देने से इनकार नहीं कर पाएगा। दरासल LED डिस्प्ले पर ये दिखाया जाएगा कि अस्पताल में किस डॉक्टर की डूटी है। तो हमको सबसे पहले डिस्प्ले पर ही दिख जाएगा कि जो दवा हमको चाहिए वो दवा अस्पताल में मौझूद है और अगर उसके बाजूद डॉक्टर दवा नहीं देता है तब हम इसका भिरोद करेंगे हम पूछेंगे कि जब डिस्प्ले पर दवा दिखाया जा रह है कुल मिलाकर साथ दिनों में वाकई में शेखपूरा के जिला मुख्याले का सदर अस्पताल एकदम चकाचक हो चुका है वहाँ पर सबकुछ एकदम इलेक्रिक बोर्ड लगाया जहां पर लिखा है कि आपात कालिन सेवा निचे वहाँ पर मुलेंस सेवा से लेकर स्टाप चेंजिंग रूम सब कुछ बताया गया है कि कौन सा रूम क्या है वहाँ पर एक, दो, तीन, चार करके सारी जनकारी दे गई है जो कि किसी सरकारी अस्पताल में अपने शायद ही कहीं देखा होगा और वहाँ भी सदर अस्पतालों के अगर बात करे तो यार के सदर अस्पत कितना चमकता है वेशे सदरास्पाल चमकना चाहिए अजए और साट दिन के बाद वो देवाष्था हो भी गई है राश्टी जनतादल की तरफ से पोश्ट करते हुए लिखा भी गया है कि उपुम्खी मंत्री सिरी ते यस्वी यादो जी ने मिसन साथ के तहट दिया टास्क तो प्राइबेट से बहतर दिखने लगा भी यार का सरकारी हस्पताल इसके नीचे 3-4 फोटो है और वहाँ पर दि दिख किराए जैसा वाँ पर काम हूआ है अगर बाकी की सदरस्पतालों में काम हो जाए सब कुछ इवंदारी पुर्भखकर लिया जाए तब शदर असपतालों के काया कल्ब होने से कोई रोक नहीं सकता बाकी आगे देखना होगा कि पूरे बियार में सब कुछ तमाम सदस्पतालों में कब तक हो पाता है आगे जो कुछ नहीं जनकारी जो कुछ निया अपडेट आएगा सब कुछ आप तक पहुचाएंगे आप वीडियो को शेर कीजिएगा ज्यादा ज्यादा लोगों तक बाकी जनता अक्ष्ण के साथ जूरे रहिए कि हम रहे 20 साल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंग बहुत बहुत धन्यवाद